नमस्ते आज हम आंतर कुम्बक का अभ्यास करते हैं आंतर कुम्बक के अभ्यास से अपनी स्वसंद ख्षमता कैसे बढ़ाए कोरोना वाइरस सर्दी जुकम कफ कोल जैसी बीमारियों से कैसे दूर रहे इसका अभ्यास आज हम करते हैं अंतर कुम्बक एक योगिक क्रिया है इससे लगातार करने से हमारे फैफडों की श्वसन शम्ता बढ़ती है आप किवल दो-चार दिन करेंगे तो फर्क महसुस कर सकेंगे जब स्वास इंहेल करते हैं वहार फिफडों में जाती है अव्लान। लाको चेंबर से उसमें हवां जाती है और जब हम exhale करते हैं, स्वास बाहर फ्यक्ते है तो वो गणघी बाहर निकलती है। इसी तरह पुरे बॉड़ी में स्वसंत अंत्रा, टैस्पिरेट्ट्री सिस्टम चलती है। तो अंतरकुंबक कैशक करें। अंतरकुम्बक यानि हमको श्वास को अंदर भरके रोकना है तो हम अंदर श्वास भरेंगे देखिए श्वास भरके हमें काउंटिंग करना है एक दो तीन चार पाँच छे ताथ आठ चौदा 15 इस तरह हमें 15 सेकंड तक स्वास को रोक के रखना है अगर हम हेल्दी है तो हम मिनिममम 15 सेकंड तक आसान इसे स्वास रोक सकेंगे और अगर हमें शर्दी जुकाम ऐसी कोई बीमारी है तो हम केवल 5-10 सेकंड ही रोक पाएंगे तो मिनिममम 15 सेकंड तक स्वास रोके उसको आगे बढ़ाएं रोज प्रैक्टिस करें नियमित अभ्यास से हम उसको आगे खित सकते हैं 15 सेकंड 20 सेकंड 30 सेकंड तो अभी एक टार्गेट रखें कि 15 सेकंड कर में 15 सेकंड तक में रोक कर रखूंगा और वह एक शेट हुआ फिर हम दूसरी बार करेंगे और दूसरा शेट हुआ ऐसा हम लगातर पांच बार करेंगे वह पांच बार करेंगे पांच शेट करेंग एक, दो, तीन, चार, पाँच, शे, साथ, आट, नो, दस, प्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा ऐसा अंदर स्वास को रोके रखना उसे आंतर कुम्बक करते हैं रहते हैं आंतर कुम्बक का अभ्यास हम दिन में तीन बार करेंगे और एक चीज याद रखेंगे, खाना खाने के मिनिममम देड़ घंटे के बाद ही इसका अभ्यास करेंगे तो यह अभ्यास आप अभी किजिए, यह वीडियो के देखने के बाद तुरंत ही किजिए किवल दो-चार दिन में ही आप अपने लंक्ष की क्षमता बढ़ गई ऐसा महशुष कर सकेंगे और एक चीज देख लिजिए कि योग में पुरक, रेचक, कुम्बक किश्य केते हैं स्वास को जब हम अंदर लेते हैं भरते हैं उसे पुरक केते हैं स्वास को हम छोडते हैं बहर निकालते हैं उसको रेचक केते हैं और स्वास को अगर रोके रखे उसे कुम्दक केत lips झाल झाल